दुकान के अंदर लगाई 24 से 25 बर्शिय योवक ने फांसी, जैब में मिला सुसाइड नोट पुलिस जाच में जुटी. छतरपुर के सिविल लाइन थाना क्षेत्र के बिजावर नाका पर स्थित. होम डेको की दुकान के अंदर 25 बर्शिय मुसलिम योवक ने फांसी लगा कर आत्महत्या की. ये दुकान मृतक के पिता की है और मृतक अपने पिता की दुकान में बैठता था. मगर आज अचानक दुकान के अंदर फांसी के पंदे पर जूलता मिला योवक का शब. घटना की सूचना पर मृतक के परिजन वग पुलिस मौके पर पहुची और शब को नीचे उतारा और मृतक की जेब से एक सुसाइड नोट मिला है. जो पुलिस के पास है और उस सुसाइड नोट में क्या लिखा है यह एक रहस्य बना हुआ है. तो वही जन्चर्चा है कि हो सकता है कि इस आत्महत्या की बज़ा उस सुसाइड नोट में हो सकती है. मगर पुलिस ने शब को पोस्ट माटम के लिए भेजा और मर्क कायम कर जाच पड़ताल शुरू कर दी है. और जाच के बाद ही स्पश्ट होगा कि मृतक उस सुसाइड नोट में क्या लिख कर गया है. राज इंदिया 18 के लिए संभाग व्यूरो अरविंद वर्माच छतरपूर. और इसमें आगे जो भी साख चाएंगे जो भी एफेक्ट आएंगे उस अनुसार हम कर रहा ही करेंगे. एक सुसाइडर नोट मिला है वो भी जाच में लिया जाएगा और तद अनुसार इसमें कारवाई होगा. जोषा की एंगे उसमें नोगते फ़िए दोपान आगे एकर दोपान कुला एके प्राव करेंब माघाया जोगाटा आछूज की करेंश. को दोफान में है स्कुल बधान साट मां नहीं थे बाहर के बाहर बाहर विठे थे उनसे तो लड़के बाहर वेठे थे ते सूचा, मैंका पता नहीं थे उनसे कोई अजदा पाजने के लिगा गुंतिर सकान में वहार पता किसा किके क след करब 65 00ewg फुट्रा हो इतने वरी मीकिन गुटने के अफ्यार पहुत पोढ़ी है ? व जो रहे हुआ हो पहुत थे तो इतनी वह दोकान कोई थे ? दोकान में आठास नहीं थाकि अकेले बट जो अगल के जो दुपानडार भी निश्तरी लेड़े के हैं वो आ जातो है बाहर एक पंचर वाला रहता है वो भी आजाता है तो फाली टुपान के शारण कर दस खुली थी आजा जाता है